नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो Sambhal की जो जामा मस्जिद है उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद हो गया है। कुछ लोगों की जान भी चली गई है, जहां पर यह बोला जा रहा है कि ये जान जो गई है इन लोगों की वो पुलिस के द्वारा ली गई है, लेकिन वहीं पुलिस का कहना है कि भाई देखो हमने वो कोई जान उनकी उनको नहीं मारा है, वो किसी और ने मारा है, वो देसी कट्टे से गोली चली थी इसलिए उनकी जान गई है। तो एक बार हम उसको भी जानने वाले हैं कि हाँ भाई पुलिस पक्ष का क्या कहना है, वो अपने मतलब अपने पक्ष को मजबूत करने के लिए कौन से एविडेंस वहां पे देते हैं, उसको भी हम जानने वाले हैं। और सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि जो जामा मस्जिद है Sambhal की, इसको लेकर Hindu पक्ष जो कह रहा है कि यहाँ पर कभी हरिहर का मंदिर हुआ करता था, तो ये जो हरिहर का मंदिर होता था तो ये किस बेस पे ये अपनी बात बोल रहे हैं, कौन सा एविडेंस ये प्रस्तुत कर रहे हैं। और हमारे देश के अंदर एक वर्शिप एक्ट 1991 भी है जिसके तहत ये बात बोली गई थी कि 15 अगस्त 1994, 1947 के जब हमारा देश आजाद हुआ था उस वक्त जो स्थल के ऊपर कभी किसी स्थान के ऊपर जो मंदिर बना हुआ है या जो मस्जिद बनी हुई है वो एज इट इज रहेगी, उसके अंदर कोई भी फेरबदल नहीं की जाएगी। मतलब कि मस्जिद तोड़कर कोई मंदिर नहीं बनाया जाएगा, मंदिर तोड़कर कोई मस्जिद नहीं बनाई जाएगी, और भी अलग-अलग जो धार्मिक स्थान है वो सेम टू सेम बने रहेंगे। तो ये जो एक्ट में ये बात बोली गई कि भाई ये सेम चीजें रहेंगी, कोई भी स्थल जो है वो चेंज नहीं होगा, तो बावजूद उसके ये जो एक्ट हमारे देश के अंदर है तो ये मामला क्यों निकल कर आ रहा है भाई? अभी भी क्यों जामा मस्जिद के अंदर अब ये क्यों है? अब Varanasi के अंदर भी देखते हैं, कुछ Mathura के अंदर भी ऐसी चीजें हमारे सामने आती हैं, अभी राजस्थान के अंदर भी ऐसी चीजें निकल कर आ रही हैं, तो इतना कुछ हो रहा है। तो ये 1991 का एक्ट है तो इसका क्या औचित्य बनता है भाई? ये जब अपनी पावर ही नहीं दिखा पा रहा है एक्चुअल में, भाई ये रोक ही नहीं पा रहा है इन सब चीजों को, तो क्या ये 1991 एक्ट जो है ये खराब है, इसके अंदर क्या फेरबदल किए जाने? हालांकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है इस एक्ट के लिए अलग-अलग याचिकाएं डाली गई है, कुछ सुधार को चाह रहे हैं, कुछ इसके अंदर अमेंडमेंट चाह रहे हैं, संशोधन चाह रहे हैं, दोनों पक्ष चाह रहे हैं, Hindu पक्ष भी Muslim पक्ष भी इसके अंदर बात कर रहे हैं, वो याचिकाएं उन्होंने डाली गई हैं, तो उसको भी हम देखने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम इतिहास को जानेंगे, जामा मस्जिद को इतिहास है, और ये जो कोर्ट ने जो एक ऑर्डर दे दिया कि भी एएसआई को, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को जो ऑर्डर दे दिया था जामा मस्जिद में जाके 2 घंटे जो सर्वे हुआ है, वो ऑर्डर किस बेस पे दिया गया, क्यों ये इस एक्ट को ध्यान में नहीं रखा गया था क्या? इन सब चीज़ों को हम जानने वाले बहुत अच्छे से कवर करेंगे, कहाँ इसके अंदर लूप्स होल हैं, जो देश के जो हमारे chief justice of India D Y Chandrachud, उन्होंने भी एक बात बोली थी इस एक्ट को लेकर, जो उसको भी उन, उस, उनकी बात को भी हम देखने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से उस टेलीग्राम चैनल से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। क्योंकि देखिए ये तो विवाद आपके सामने आ गया, सबसे इंपॉर्टेंट आता है ये 1991 का एक्ट जो आता है, ये किस बेस, इसके अंदर क्या लूप होल्स हैं, क्या इसके अंदर कमियां हैं, कैसे इसको सुधारा जाएगा, ये सब चीजें जब आप पढ़ेंगे आपको खुद मतलब देखिए नोट्स आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं, केवल वीडियो सुन ली वो नहीं, हाँ वो तो एक तरीके से आपको याद रह जाएगी, लेकिन आपको आने वाले लॉन्ग टर्म में अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उन चीजों को ध्यान में रखना है। क्लियर? तो आज हम डिस्कस करेंगे Legal Issues and Controversy of Sambhal. Clear? तो अब स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को।
देखिए Sambhal की जो जिला अदालत है, सबसे पहले तो ये कोई हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर नहीं दिया है, वहां की एक district court ने ऑर्डर दिया है। district court ने जामा मस्जिद का सर्वेक्षण करने के आदेश दे दिए थे। आदेश कब दे दिए भाई? जैसे ही ये याचिका डाली गई कि यहाँ पर ये जो मस्जिद है जामा मस्जिद, वहां पर क्या है, पहले कभी हरिहर का मंदिर हुआ करता था, उसके जस्ट एक हफ्ते के बाद ही जो district court है वहां पर ये आदेश दे दिए गए थे कि जाकर आप वहां पर सर्वे कर लिए। अब Uttar Pradesh के इस शहर में हिंसा भड़की, जिसे कम से कम चार लोगों की मौत होने की बात बोली गई है। अब चार लोग जो मारे गए हैं, अब इसमें जो Muslim पक्ष है, ऑब्वियसली Muslim जो समुदाय है उनके लोग मारे गए हैं, तो Muslim पक्ष है उनका ये कहना है कि देखिए ये जो जान गई है वो पुलिस ने ली है। अब पुलिस का ये कहना है कि देखिए हमने किसी की जान नहीं ली है, क्योंकि जो चार चार लोग जो मरे हैं इनके अंदर जो जो पोस्टमार्टम जो किया गया तो इनके अंदर से नाइन एम एम की कोई गोली प्राप्त नहीं होती है। क्यों? क्योंकि भाई जिनकी जिनकी जान गई है उनसे एक देसी कट्टे के द्वारा जो गोली चलाई गई है वो उससे मिली है, और जो सर, जो पुलिस है वो देसी कट्टे का यूज नहीं करती है। और पोस्टमार्टम में भी ये बात निकल कर सामने आई कि वहां पर नाइन एम एम की गोली मिल, नाइन एम एम की गोली नहीं मिली है, वहां पर देसी कट्टे के द्वारा जो गोली चलाई जाती है वो मिली है। तो Muslim पक्ष का तो कहना है कि नहीं नहीं पुलिस ने ही देसी कट्टे यूज कर लिए थे। अब पुलिस ने अपनी बात बोल दी है कि भाई देखो हमने तो यूज नहीं किए, हमने तो हमारे जो सिंपल, हम तो आंसू गैस के गोले या रबड़ की गोलियां चला रहे थे, ये बात उन्होंने बोली है। क्लियर? तो ये होगी हमारे सामने पुलिस पक्ष और Muslim पक्ष की जो आपसी जो उन्होंने अपने मतभेद हैं वो रखे हैं या अपने एविडेंस जो है वहां पर रखे हैं। क्लियर? अदालत का यह आदेश यह याचिका पर आया कि जिसमें दावा किया गया कि Sambhal में जो जामा मस्जिद है वो एक Hindu मंदिर के ऊपर, Hindu मंदिर हुआ करता था, उसकी जगह पर बनाई गई है। अब ये जो सेम केस एक तरीके से आप समझ सकते हो, जो Gyanvapi जो मस्जिद होगी Varanasi के अंदर, जो Mathura में जो Shahi Idgah होगी Madhya Pradesh के में एक Kamal-Maula mosque होगी, इन सब मामलों के एक जैसी प्रतीत होती है। वहां पर भी ये बात बोली गई है कि Gyanvapi मस्जिद है वो Hindu मंदिर जो था वहां पर उसकी जगह बनाई गई, सेम ये सब चीजें बोली जा रही हैं। और एक और जो मामला निकल कर आया सत्ताईस नवंबर की बात है, जहां पर एक और याचिका आई जहां बोला गया कि यहाँ पर शिव मंदिर हुआ करता था अजमेर दरगाह के ऊपर, जहां पर सर्वे की मांग की गई है। क्लियर? अब कोर्ट ने नोटिस दे दिया सेंटर को और एएसआई को, ये सब चीजें हो गई। तो ये जितने ऑर्डर धड़ाधड़ धड़ाधड़ निकल कर आ रहे हैं, क्यों ये 1991 का जो एक्ट है वो इनको क्या रोक नहीं पा रहा है क्या? तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक बार जगह देख लीजिए, ये Sambhal कहाँ पड़ता है, तो आप ये देखेंगे ना अलीगढ़ के जस्ट कनेक्ट हो रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर बुलंदशहर के बराबर हो गया, तो ये हो गया Sambhal. तो यहाँ पर जो है वो ये सब चीजें हुई हैं। क्लियर? एक बार इमेज रह जाती है ना दिमाग में, आपको मैप दिखा दें तो एक जो न्यूज़ होती है या फिर जो आ, कोई भी आपके जानने वाली जो इंपॉर्टेंट कोई कह सकते हैं Current affairs होता है, वो लॉन्ग टाइम तक आपको याद रहता है। तो इन सब विवादों में जो दावे मूलतः पूजा स्थल के धार्मिक चरित्र बदलने की जो मांग करते हैं, एक तरीके से समझिए वो 1991 ये रहा, ये रहा पूजा स्थल अधिनियम 1991 के तहत निषिद्ध हैं, प्रोहिबिट किए गए हैं, मतलब उनको वहां पर आप चेंज नहीं कर सकते। अब पार्लियामेंट के अंदर एक तरीके से ये विंटर सेशन चल रहा है, विंटर सेशन के दौरान जो है वो हाउस को एडजर्न यानी कि उनको स्थगित करना पड़ा है। तीन दिन लगातार ऐसा हो गया। क्यों ऐसा हो गया कि भाई वहां पर एक तो अडानी इशू हो गया, अडानी के ऊपर जैसे यूएस के अंदर बोला गया कि इन्होंने रुपए दिए हैं भारत सरकार में जो आ, सरकारी कर्मचारी हैं उनको वहां पर टेंडर लेने के लिए, ऐसा समझिए। और एक Sambhal violence को लेकर भी, एक मणिपुर वायलेंस को भी लेकर वहां पर ये जो, तो ये सब चीजें होने के कारण जो पार्लियामेंट विंटर सेशन है उसको स्थगित कर दिया गया है दोनों हाउसेज के अंदर, राज्यसभा के अंदर और लोकसभा के अंदर भी। अब बात करते हैं कि अदालत में अपने आदेश में क्या कहा और इसके विरोध में क्यों भड़क उठे। देखिए 19 नवंबर को अपने आप जो कहाँ से स्टार्ट होती कहानी वहां से हम समझेंगे। देखिए 19 नवंबर को चंदोसी में Sambhal का एक Sambhal जिला जो सत्र न्यायालय, जिला एवं सत्र न्यायालय, वहां के जो सिविल जज है आदित्य सिंह, उन्होंने क्या किया, एक एडवोकेट है हरिशंकर, हरिशंकर जैन, और वहां के जो लोकल महंत हैं उन लोगों के द्वारा जो याचिका दायर की गई थी उनको वो एक्सेप्ट कर लेते हैं। किन्होंने एक्सेप्ट कर ली? आदित्य सिंह जी ने जो एक्सेप्ट कर ली। फिर जैसी ही एक्सेप्ट की, जिसमें इन्होंने एक हफ्ते बाद बोल दिया था कि भाई हाँ यहाँ पर आप सर्वे कर सकते हैं। 1526 की, मैं जहां पर 1726 की बात बोल रहा था वो एक्चुअल में 1526 है, कहीं आपको ये 1529 भी मिलेगा, ठीक है, इसको आपको लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं होना, ये एग्जाम में नहीं पूछा जाता है। जहां पर ये बात बोलेगी कि देखिए जिसमें जामा मस्जिद तक पहुंचने के अधिकतर दावा किया गया, याचिकाकर्ता का आरोप है कि मस्जिद का निर्माण 1526 में जो मुगल सम्राट बाबर हुआ करता था उसने Hindu मंदिर को तोड़कर ध्वस्त करके यहाँ पर मस्जिद बनाई है। अब ये इन्होंने कैसे बोला, एक आईनी अकबरी है और एक बाबरनामा है, इन दोनों पुस्तकों का हवाला देते हुए ये बात बोली गई है। क्लियर। याचिका दायर होने के कुछ घंटों के भीतर अदालत ने मस्जिद में प्रारंभिक सर्वेक्षण करने के लिए आदेश, मतलब एक अधिवक्ता आयुक्त की नियुक्ति पर आदेश जारी किया। पहला सर्वेक्षण तो देखो उसी दिन हो गया। अदालत ने यह भी आदेश दिया कि सर्वेक्षण की एक रिपोर्ट जो है वो 29 नवंबर को जो है वो अदालत के समक्ष रखी गई, रखी जाएगी। देखिए जिस दिन मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मे बी शायद ये वीडियो आपको 30 नवंबर को मिले, लेकिन मैं जो आज वीडियो बना रहा हूँ आज डेट है 29 नवंबर। अभी तक तो देखो कोई अपडेट आई नहीं है, आती तो मैं यहाँ पर ऐड कर देता हूँ, शायद 30 नवंबर को कोई अपडेट आएगी। क्लियर। तो, तो यहाँ पर देखेंगे तो उनतीस नवंबर, उनतीस नवंबर को बात बोली गई कि वहां पर सारी रिपोर्ट जो है उनके समक्ष रखी जाएगी। क्लियर। ये सिंपल सी बात हो गई, ठीक है। सर्वेक्षण का दूसरा चरण शुरू होना था 24 नवंबर को। अब यहां पर समझने वाली बात है कि देखिए 19 नवंबर को जो बात हो गई, 19 नवंबर को तो चलो सर्वेक्षण हो गया। जो ये सर्वेक्षण हुआ था ना, ऐसा नहीं है कि सुप्रीम को ये जिला स्तर ने जो न्यायालय है उन्होंने आदेश दे दिया एकदम से जाके वो पहुंच गए। भाई यहाँ पर Muslim समुदाय भी था, उनसे अनुमति भी ली गई थी, ऐसा नहीं है कि उनसे बिना पूछे सर्वेक्षण हो गया, नहीं, बात उनसे हुई थी। लेकिन अब जब 24 नवंबर को सर्वेक्षण होना था, उसका दूसरा चरण होना था, वहां पर जो है वो हिंसा भड़क जाती है, विरोध प्रदर्शन स्टार्ट हो जाता है। अब समझने वाली बात यह भी है, इसके ऊपर पुलिस के ऊपर भी सवाल ये उठते हैं कि इतनी संख्या के अंदर भीड़ वहां पर कैसे आ गई? क्या वो सुनियोजित तरीका था क्या, पहले से ही भीड़ को इकट्ठा किया गया था? जिस तरीके का आप हमला देखते हैं या फिर जो भी एक आप प्रदर्शन वहां पर देखते हैं, एक इतनी संख्या के अंदर भीड़ का वहां पहुंचना, ये प्लानिंग के तहत ही हो सकता है, बिना प्लानिंग के ये काम नहीं हो सकता है। क्लियर कट बात है, ये सभी ये बात बोल रहे हैं। तो यहाँ पर फेलियर होता है पुलिस का कि उन्हों उनको क्या इस चीज की भनक नहीं लगी थी क्या पहले कि भाई उन्होंने इतनी भीड़ इकट्ठा हो रही है, उसको कैसे रोका जाए, सुरक्षा के क्या इंतजाम किए जाएं, ये सारी चीजें जो है वो सवाल उठते हैं यहाँ पर। सर्वेक्षण के लिए मस्जिद की प्रबंध समिति से परामर्श किया गया था, लेकिन स्टार्टिंग में, ठीक है, उनतीस नवंबर तक सर्वेक्षण रिपोर्ट मांगने वाला अदालत का आदेश एक तरफा यानी कि दोनों पक्षों को बिना सुने ये पारित कर दिया गया था। संभल की जो जामा मस्जिद है उसको समझिए, थोड़ा सा इतिहास में बताऊं, एक संरक्षित स्मारक है। बाईस नवंबर उन्नीस सौ बीस में प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ चार के तहत, जो अंग्रेजों काल का जो नियम है उसके तहत इसको अधिसूचित किया गया। हाल ही की डेट में इसको, मतलब प्रेजेंट डे के अगर मैं बताऊं, इसको राष्ट्रीय महत्व का स्मारक भी घोषित किया गया है। आप अगर वेबसाइट पर जाके देखेंगे, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की जो वेबसाइट है वहां पर आप जा, जाकर देखेंगे तो वहां पर आपको इन स्मारकों में इस जामा मस्जिद का नाम भी वहां पर आपको मिलेगा कि भाई इसको राष्ट्रीय स्मारक का महत्व दिया गया है। क्लियर हुआ? तो ये हो गया, आपको घटनाक्रम थोड़ा बहुत समझा दिया। अब याचिकाकर्ताओं ने जो दावे किए भाई के बारे में कानून क्या कहता है, उन्होंने तो बोल दिया कि ये जो जामा मस्जिद है यहाँ पर पहले कभी Hindu मंदिर हुआ करता था। तो ये जब बात बोली है, इसके ऊपर जो कानून है वो क्या कहते हैं, देखिए याचिकाकर्ताओं द्वारा दायर किए गए सिविल मुकदमा अनिवार्य रूप से न्यायालय के संबंधित संपत्ति के शीर्षक का निर्धारण करने का मामला है। एक चीज समझिए, यहाँ पर एक अधिनियम आता है हमारे सामने, अधिनियम कौन सा आता है या एक्ट कौन सा आता है, वर्शिप एक्ट आता है। वर्शिप एक्ट आता है नाइनटीन नाइंटी वन, जिसमें यह बात बोली गई है कि आप जो है कोई भी मंदिर बना हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, या कोई भी मस्जिद बनी हुई थी, आप उसमें कन्वर्जन नहीं कर सकते, मतलब आप उसको बदल नहीं सकते, किसी मंदिर को तोड़कर वहां मस्जिद नहीं बना सकते, कहीं मस्जिद को तोड़कर वहां मंदिर नहीं बना सकते। तो ये बात बोली गई थी। तो यहाँ पर जब ये याचिका डाली जा रही है, जहां पर ये बोला जा रहा है कि यहाँ पर मस्जिद हुआ, मस्जिद नहीं, यहाँ पर Hindu मंदिर हुआ करता था, हरिहर का मंदिर हुआ करता था, तो ये एक्ट क्यों काम वहां नहीं आ रहा? तो यहाँ देखिए, इन्होंने जो ये सिविल सूट डाला वो ये इस कह के डाला है कि ये संपत्ति का शीर्षक, यानी कि वहां पर प्रॉपर्टी का वो, वो जानना चाह रहे हैं, स्वामित्व जानना चाह रहे हैं कि वो किसकी है, समझ रहे हो, इस चीज को बोल रहे हैं कि स्वामित्व जो यहाँ पर डालना चाह रहे हैं, वो पूछना चाह रहे हैं किसकी है। तो सिविल मुकदमे में याचिकाकर्ता द्वारा जो ये बात बोली गई, वो उन्होंने जो भी फैक्ट यहाँ पर दिए हैं उसको फर्स्ट रूप से तो स्वीकार कर लिया कि भाई ठीक है, लेकिन उसके इन सिविल मुकदमों में सख्त जांच के आदेश तो रोक लगाती है कि भाई सख्त जांच नहीं की जाएगी, एक ऊपरी तौर पर सर्वेक्षण किया जाएगा, जो हुआ भी था। देखिए जब अदालत जो है वो इस तरीके के जो सिविल सूट है स्वीकार कर लेती है, तो जो जिसने याचिका करता है उनको कहा जाता है कि आप साक्ष्य प्रस्तुत करिए, आप लेकर आइए एविडेंस। तो यहाँ पर एविडेंस जब बताया ना, बाबरनामा, अकबर आईन अकबरी जो है वो प्रस्तुत किए गए, उनके हवाले से ये बात बोली गई थी। हालांकि जब पूजा स्थल की बात आती है, ये देखिए सिंपल बात है, सिंपल बात है, ये कोई भी डाल सकता है, ठीक है। हालांकि जब पूजा स्थल की बात आती है, ये थोड़ा सा अब यहाँ पर आ जाती है एक्ट की बात, कि पूजा स्थल की बात आती है तो इस तरह के मुकदमे को पूजा स्थल अधिनियम वर्शिप एक्ट 1991 के तहत प्रतिबंधित किया जाएगा। क्लियर। हालांकि Gyanvapi Mathura दोनों मामलों में जिला न्यायालय ने Hindu याचिकाकर्ताओं द्वारा जो दायर सिविल मामलों में सुधारने योग्य यानी मेंटेनेबल, भाई वही बात है कि भाई संपत्ति का शीर्षक यानी संपत्ति का स्वामित्व, ये जानने की बात बोली गई है वहां पर जो है, जिसका अर्थ 1991 के अधिनियम के बावजूद निर्धारण के लिए वैध मामले है। मतलब कि यहां पर सिंपल समझिए, 1991 का अधिनियम क्या कहता है कि भाई आप जो है उसके अंदर कन्वर्जन यानी कि Hindu मंदिर को तोड़कर मस्जिद नहीं बना सकते, मस्जिद तोड़कर आप Hindu मंदिर नहीं बना सकते। लेकिन यहां पर ये बात बोल ही नहीं रहे, ये तो ये कह रहे हैं कि भैया हमें तो वो बनानी तोड़ना है, हमें तो वो जानना है वहां पर क्या था, समझ रहे हो यहाँ पर क्या है। तो वो किसी धर्म को बदलने की बात नहीं कह रहे। तो क्या इसके अंदर वो सब चीजें नहीं है क्या? आप जान सकते हैं क्या ये ये बात बोलता है ये एक्ट? हाँ, इसको हम एक बार समझेंगे, ठीक है। तो देखिए पूजा स्थल अधिनियम, इसको भी आ जाते हैं कि वर्शिप एक्ट क्या है, Place of Worship Act 1991 क्या है। देखिए पूजा स्थल अधिनियम में कहा गया है कि किसी भी पूजा स्थल का धार्मिक चरित्र वैसा ही होना चाहिए जैसा 15 अगस्त 1947 को था। लंबे शीर्षक में यानी एक लॉन्ग एक डिस्क्राइब इसको किया गया है जिसमें बोला गया है कि किसी भी पूजा स्थल के रूपांतरण को प्रतिबंध करने, किसी भी पूजा स्थल के धार्मिक चरित्र को वैसा ही बनाए रखने के प्रावधान करने तथा उससे संबंधित या उसे अनुषंगिक मामले के लिए अधिनियम है। इसको इंग्लिश में आप देखेंगे an act to prohibit conversion of any place, आप कन्वर्जन नहीं कर सकते किसी प्लेस को, वर्शिप को, and to provide to maintenance of the religious character of any place worship it existed on fifteen, fifteenth day of August 1947। भाई आप उसी को मनाए रखेंगे जो 1947 को, 15 अगस्त 1947 को जो थी जगह, उसको आप मेंटेन करके वैसा ही रखेंगे, आप उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं कर पा सक, कर सकते। क्लियर। तो इसका जो अधिनियम है इसका सेक्शन 3 है, जिस सेक्शन में बात बोली है किसी भी धर्म धार्मिक संप्रदाय के पूजा स्थल को पूर्ण पूर्ण रूप से, भाई मस्जिद है उसको पूर्ण रूप से आपको बदलना है किसी धर्म के अंदर, या फिर आ, किसी दूसरे धर्म के आ, मतलब कि Hindu धर्म के अंदर, Hindu मंदिर के अंदर बदलना है, या उसके एक छोटे से भाग को बदलना है, तो वो उसको भाई प्रोहिबिट करता है, वो नहीं कर सकते, आप उसके अंदर कोई भी परिवर्तन नहीं कर सकते। हालांकि अगर आप उसी धर्म के संप्रदाय के किसी अन्य खंड में भी बात करते हैं तो भी आप नहीं कर सकते, मतलब जैसे सिया हो गया, सुन्नी हो गया, तो वो चीज भी आप नहीं कर सकते। क्लियर हो गया। ये खंड कौन सा बोलता है, ये आ, हो गया आपके सामने धारा सेक्शन 3 होगी इसकी बात। अब देखिए ये कानून जो है वो congress ने 1991 के अपने चुनाव घोषणा पत्र में हासिल डाला था। उन्होंने बात बोली थी कि हम ये इस तरीके का एक्ट लेकर आएंगे 1991 के जब चुनाव हुए थे। अब ये जो चुनाव थे वो मतलब चुनाव के ये जो बात क्यों बोली गई थी, उस वक्त ये कहा गया था कि देखिए रूपांतरण से उत्पन्न सभी विवादों को खत्म करना था। ऑब्वियसली उस वक्त देश आजाद हुआ था मुगलों से, एक तरीके से समझिए अंग्रेज से पहले तो मुगल ही थे, उन्होंने काफ़ी सारे Hindu मंदिर भी तोड़े थे। लोगों को बहुत ज़्यादा एक अपने होता है ना कि भी हमें वही चीज़ वापस चाहिए, हमें हमारे यहाँ पर मंदिर वापस चाहिए, तो उस तरीके के विवाद उत्पन्न होने लगे थे। उन सब चीज़ों को समाप्त करना था। तो संसद में से पेश करते समय जो उस वक्त के जो गृह मंत्री हुआ करते थे एस बी चौहान, उन्होंने कहा था कि देखिए इस विधेयक के, के आ जाने से क्या होगा, एक सांप्रदायिक सौहार्द की और सद्भावना को बहाल करने में काफ़ी ज़्यादा मिलेगी, हेल्प मिलेगी। काफ़ी जो लोग हैं जो कह रहे हैं कि यहाँ पर मस्जिद नहीं, यहाँ पर Hindu मंदिर हुआ करते थे, तो एक तरीके से वो मामले जो वहाँ पर रुक जाएंगे इस एक्ट के आने से। हालांकि यह अधिनियम बाबरी मस्जिद कब आया था, बाबरी मस्जिद, बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि के विवाद पर ही समय आया था, तो उस वक्त इसको दायरे से बाहर रखा गया था। अब आप सोचें कि अरे सर आपने तो कहा कि 1991 एक्ट के तहत तो बोला गया कि भी किसी मस्जिद को तोड़कर वहां पे Hindu मंदिर बनाया जा सकता, तो राम जन्मभूमि के जहां पर राम लला जो एक अभी हाल ही के अंदर जो मंदिर बनाया गया है, तो वो क्यों आ गया? तो देखिए जब ये एक्ट आया था ना, तो ये मामला पहले से ही चल रहा था, बहुत टाइम से चल रहा था बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि का, तो उस मामले को उस 1991 के एक्ट से बाहर रख दिया गया था, क्योंकि ये तो फैसला ऑब्वियसली कानून उसमें अदालत में चल रहा था, तो अदालत फैसला करने वाली थी इसके ऊपर। क्लियर। फिर अदालत ने इस टाइटल सूट को कैसे अनुमति दे दी कि भाई अभी जो जामा मस्जिद का पता लगाने के लिए कि यहाँ पर कभी Hindu मंदिर हुआ करता था, तो यहाँ पर सर्वेक्षण क्यों हो गया? तो देखिए समझना बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि वह जो टाइटल सूट है, Varanasi और Mathura में पूजा, वहां पर पूजा करने के अधिकार भी दे दिए गए। हालांकि वो एक तरीके से उसको उन दावों को सुप्रीम कोर्ट के अंदर चुनौती दी गई है, अभी वो मामले जो पेंडिंग भी है, ठीक है, ये बात बोली गई यहाँ पर। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट के समक्ष जो है स्थल, जो पूजा स्थल अधिनियम को चुनौती देने वाले चार अलग अलग याचिकाएं हैं। सितंबर 2022 में भारत के तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित ने, यू ललित की अध्यक्षता वाली एक पीठ ने सरकार को, सरकार से भी जवाब मांगा था। आप अपना स्टैंड बताइए, जो याचिकाएं जो आई हुई हैं हमारे सामने उनके ऊपर आप अपना स्टैंड बताइए। दो हफ्ते का टाइम दिया था, कब? सितंबर 2022 को। दो साल बीत चुके हैं, सरकार की तरफ से कोई जवाब नहीं आया यहाँ पर। लेकिन Varanasi मामले में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो एक तरीके से समझिए Varanasi के अंदर पूजा करने की जो अनुमति दी गई थी, जिससे क्या हुआ, काफी सारी याचिकाएं जो है वो कोर्ट्स के अंदर दाखिलें की जाने लगी, वो एक तरीके से उनको जगह मिल गई। आप देखिए, आप किसी भी चीज को अगर अनुमति दे देते हैं ना, किसी भी चीज को अनुमति मिल गई तो उस अनुमति से जो भी मामले इफेक्ट होने वाले थे उसमें बहुत सारी चीजें आनी स्टार्ट हो जाएंगी। जैसे भी Varanasi के अंदर जो मामला था उसके अंदर पूजा की अनुमति दी गई, तो बहुत सारे जो मामले रुके हुए थे, अरे कहीं अनुमति मिल गई तो उसका हवाला देते हुए बहुत सारे मामले आने लगे वहां पर। मई 2022 में न्यायमूर्ति जो chief justice of India D Y Chandrachud ji ने कहा था कि 1991 का जो एक्ट है धार्मिक स्थल की प्रकृति बदलने पर रोक लगाता है, मतलब कि आप उसको मस्जिद को तोड़कर वहां पर मंदिर नहीं बना सकते या मंदिर को तोड़कर मस्जिद नहीं बना सकते। लेकिन क्या है यहाँ पे एक लूप होल, लूप होल का हो या फिर यहाँ पे जो अनुमति दी गई है उसको समझ लो कि प्रक्रियात्मक साधन के रूप से रूप में किसी भी स्थान के धार्मिक चरित्र का पता लगाना जो इसका सेक्शन 3 है और सेक्शन 4 है अधिनियम की, उन प्रावधानों का उल्लंघन नहीं हो सकता है। मतलब कि बोला गया आप उसका ये पता लगा सकते हैं किसी स्थान का कि यहाँ पर कभी मंदिर हुआ करता था या यहाँ पर कुछ और हुआ करता था, आप उसके बारे में आप वहाँ पता लगा सकते हैं, लेकिन आप उसको बदल नहीं सकते। इसका मतलब समझ रहे हो ना कि 15 अगस्त 1947 को जो पूजा स्थल की प्रकृति क्या थी, इसकी जांच की अनुमति दी जा सकती है कि भाई किसी भी स्थान की प्रकृति क्या थी, वहां पर क्या Hindu मंदिर हुआ करता था, इसकी तो आप जांच करवा सकते हो, लेकिन उस प्रकृति को बाद में बदला ना जा सके। ये एक्ट यहाँ पर ये काम आता है, ये यहाँ पर इस चीज को रोके जाएगा। क्लियर हुआ? अब देखें Mathura और ज्ञानवापी दोनों मस्जिदों दोनों मामलों में मस्जिद पक्ष ने पूजा स्थल अधिनियम की इस इस व्याख्या को भी चुनौती दे रखी है, जहां पर यह बात बोली गई कि आप उसकी प्रकृति का पता लगा सकते हैं कि यहाँ पर कभी Hindu मंदिर हुआ करता था। तो ये सब चीज़ें अभी ऑलरेडी कोर्ट के अंदर चल भी रही हैं। और जो Sambhal में जो चीज़ें हुई एकदम से बहुत अचानक जो चीज़ें बढ़ गई हैं, अचानक से जो एक देखिए अचानक से तो नहीं होता, ये केस डाला गया काफ़ी टाइम से, फिर यहाँ पर सुप्रीम जो कोर्ट है उन्होंने एक्सेप्ट किया, एक्सेप्ट करने के बाद जो यहाँ पर बोला गया कि दो घंटे तक वहाँ पर आप सर्वेक्षण किए, हालांकि उसकी बात अभी सामने नहीं आई कि उस रिपोर्ट में क्या है, उसको अभी अपने पास रखा गया है। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि आज की जो वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, कहां पर इस चीज़ को स्वीकार किया गया, कैसे स्वीकार किया। पुलिस Muslim पक्ष ने कहा कि भाई देखिए यहाँ पर जो एक याचिका डाली है कि ये जो 1991 के खंड जो 3 और 4 के अंदर जहां पर पूजा स्थल की प्रकृति आप पता कर सकते हैं कि भी स्थान पे यहाँ पर मंदिर हुआ करता था, मस्जिद हुआ करती थी, तो इस चीज़ को भी उन्होंने कहा है कि आप बैन करिए, यहाँ पर रोकिए, उसको भी प्रतिबंध करिए। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं। Hindu पक्ष ने क्या क्या अपने पक्ष रखे हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को अच्छे से बता दी हैं। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, ऑब्वियसली लाइक करके। कोई भी आपके डाउट्स हैं, मतलब कि आपको कुछ पूछना है, कमेंट सेक्शन ओपन है। पीडीएफ के बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का चैनल मिलेगा, जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए कुछ चीज़ें आपको पढ़नी होती हैं, वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप उन चीज़ों को ध्यान में रखिए। क्लियर? तो आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.